हेलो दोस्तों, Shri Krishan Tutor Classes में आपका स्वागत है। और आज का हमारा टॉपिक रहेगा बेहतरीन टॉपिक के साथ। cyber knife सुर्खियों में है आजकल। cyber knife सुर्खियों में है, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। cyber knife क्या है? cyber knife एक चिकित्सा pranali है जो विकिरण पर आधारित है। cyber knife क्या है? ये एक चिकित्सा pranali है। क्या है? चिकित्सा pranali है जो विकिरण पे आधारित है। विकिरण, रेडिएशन। cyber knife क्या है? चिकित्सा pranali है जो विकिरण पे आधारित है। इसका उपयोग कहाँ पे करेंगे? कैंसर और बिना कैंसर वाला, बिना कैंसर वाले ट्यूमर का पता लगाने के लिए। क्या है cyber knife? क्या है? एक चिकित्सा pranali है जो विकिरण पे आधारित है, रेडिएशन पे आधारित है। किरणों के द्वारा हम पता लगाएंगे कैंसर और बिना कैंसर वाले ट्यूमर का पता लगाने के लिए हम इस pranali का प्रयोग, उपयोग करेंगे। और सबसे बड़ा फायदा क्या है कि जो ये पत्ती है, जो ये पत्ती है ये बिना चीड़ फाड़ के, बिना चीर फाड़ के, जो cyber knife पत्ती है ये बिना चीर फाड़ के हम कैंसर वाले और बिना कैंसर वाले ट्यूमर का पता लगा सकते हैं। इस पत्ती से, इस पत्ती से बिना चीर फाड़ के कैंसर और बिना कैंसर वाले ट्यूमर का हम पता लगा सकते हैं। यहाँ पे ये हमारे पॉइंट बन गए कि cyber knife क्या है, चिकित्सा pranali है, किससे रिलेटेड है, किसके द्वारा इसका इलाज किया जाएगा, विकिरण के द्वारा, विकिरण रेडिएशन के द्वारा हम इसका इलाज करेंगे कैंसर और बिना कैंसर वाले ट्यूमर का पता लगाने के लिए। और सबसे बड़ा बेनिफिट या फ़ायदा ये है कि बिना चीड़ फाड़ के हम इससे हम पता लगा सकते हैं कि शरीर में कहाँ पे क्या कमी है। अब इसके देखिए, अब हम शरीर के कौन से हिस्सों में उप-, उपयोग कर सकते हैं। प्रोस्टेट, प्रोस्टेट, मस्तिष्क, फेफड़े, रीढ़, यकृत, गुर्दे और पूरे शरीर, पूरे शरीर के इलाज के लिए इसका कहाँ पे उपयोग कर सकते हैं? प्रोस्टेट, मस्तिष्क, फेफड़े, रीढ़, यकृत, गुर्दे और पूरे शरीर के इलाज के लिए हम cyber knife pranali का उपयोग कर सकते हैं। cyber knife pranali का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे अगला हमारा पॉइंट चला जाएगा कि कहाँ पे इसका उद्घाटन हुआ है। इस आधुनिक, अत्यधिक आधुनिक तकनीक का जो उपयोग है, कहाँ पे इसका शिलान्यास हुआ, शिलान्यास हुआ या उद्घाटन कहाँ पे हुआ है? तो अहमदाबाद, अहमदाबाद के, अहमदाबाद के असरवा, अहमदाबाद के असरवा में एक सरकारी हॉस्पिटल है। सरकारी अस्पताल में cyber knife pranali का उद्घाटन हुआ है। तो इससे रिलेटेड दोस्तों कैसे क्वेश्चन बनेंगे? इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे जैसे अगर एग्जाम की बात करें तो एग्जाम में क्या पूछ, एग्जामिनर क्या पूछ सकता है? एग्जामिनर ये पूछ सकता है कि आजकल जो, आजकल सुर्खियों में cyber knife वार्ड्स है, आजकल सुर्खियों में या चर्चा का विषय बना हुआ है, आजकल सुर्खियों में चर्चा का विषय कौन सा शब्द बना हुआ है? cyber knife। वो किससे संबंधित है? किससे संबंधित चला जाएगा? चिकित्सा प्रणाली से। किससे संबंधित चला जाएगा? चिकित्सा प्रणाली से। इसमें किसके प्रयोग के, किसका उपयोग किया जाएगा? विकिरण के द्वारा हम शरीर का, शरीर में हम बीमारियों का पता लगा सकते हैं। कैंसर और बिना कैंसर वाले ट्यूमर का हम क्या कर सकते हैं? पता लगा सकते हैं। विकिरण, रेडिएशन, रेडिएशन के द्वारा कैंसर और बिना कैंसर वाले ट्यूमर का हम पता लगा सकते हैं। और ये पत्ती क्या करेगी? बिना चीड़ फाड़ के, बिना चीड़ फाड़ के हम इस चीज़ का पता लगा सकते हैं, इन बातों का हम पता लगा सकते हैं। कहाँ पे चला जाएगा इसका? पूरे शरीर में प्रयोग किया जाएगा, पूरे शरीर का इलाज के लिए हम उपयोग कर सकते हैं यहाँ पे। और अहमदाबाद के असरवा, कहाँ पे? असरवा, इस आधुनिक तकनीक का उद्घाटन किया गया। ये देश का पहला, ये देश का पहला गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, देश का पहला सरकारी हॉस्पिटल है। ये देश का पहला सरकारी हॉस्पिटल है, कहाँ पे? असरवा में। तो ये इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ये बन सकते थे दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।